दोस्तों आज के वीडियो में मैं चार रिवस ग्रे हेर सकसे स्टोरीज आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ नमबर वन गौड गेमिंग जी ने बताया है कि उनके फ्रेंड के 50% तक बाल काले थे यानि के 50% बाल सफेद भी थे फिर तीन मेहनों तक लगातार नेल रबिंग करने से उनके फ्रेंड के सारे बाल काले हो गए इस बात पर उन्हें बहुत आश्चरे हुआ बलायम करने से किसी को जल्दी रिजल्ट मिल जाता है और किसी को काफे टाइम लग जाता है नमबर टू, समेता नाग जी का कहना है कि उन्हें मेरे वीडियोस देखकर इंस्पिरेशन मिला तो उन्होंने बलायम करना शुरू किया छे मेहनों तक उन्हें कोई भी रिजल्ट नहीं मिला फिर वो खुद को मोटिवेट करने के लिए मेरे रिवस ग्रेहेर सकसे स्टोरीज के वीडियो को देखती थी और बलायम करती थी फिर छे मेहने के बाद उनके काफी सारे बाल जड़ से काले होने शुरू हो गए बल्टी खान जी का कहना है कि वो पिछले साथ मेहनों से नेल रबिंग कर रहे हैं जिसकी वज़े से उनके थोड़े से बाल काले होने की रफतार तेज हो गई है आगे उन्होंने कहा है कि उनको सबसे ज़्यादा आवला मुरब्बा से हुआ इस कमेंट के माध्यम से वो सभी सबस्क्राइबर्स को बताना चाहते हैं कि रोजयाना 2-3 आवला मुरब्बा खाकर 30 मिनिट तक बलायम करना तब बाल जरूर काला होगा उनका भी हुआ है नमबर 4 मसूदा बेगम जी का कहना है कि वो मेरा तुरई वाला ओयल घर पर बनाकर 5-6 मैनों से लगा रही हैं साथ में एक घंटा बलायम करती हैं डेली वन टेबल स्पून आवला पाउडर और वन टेबल स्पून काला तिल खाती हैं डेली दिन में दो बार ब्लैक स्ट्रेप मॉलसिस भी पीती हैं उनकी सफिद बाल काले भी हो रहे हैं और बहुत स्ट्रॉंग भी हो गए हैं उन्हें मेरा ग्रे हेर कम्पलीट डाइट का वीडियो भी अच्छा लगा और वो उस डाइट को फॉलो कर रही हैं उस वीडियो म कि आप लोगों को मेरी ग्रेयर सक्षे स्टोरी अच्छी लगी होंगी इसी तरह के और भी इंफर्मिशन चाहते हैं तो प्लीज मुझे लाइक कीजिए शेयर कीजिए और इससे जुड़े रहने के लिए मुझे सब्सक्राइब जरूर करें ठैंक्यू दोस्टो ठैंक्यू